दोस्तों, आज 10 फरवरी है और होंडा की तरफ से honda dio launch हो गई है बी एस सिक्स मॉडल, जो कि दोस्तों इससे पहले मैंने वीडियो बना के दिया था, जो कि इसमें बताया था कि बी एस सिक्स लॉन्च होने वाली honda dio. तो दोस्तों फाइनली आज 10 फरवरी को लॉन्च हो गई है। तो दोस्तों इसमें जानेंगे आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों पिछली video में उम्मीद लगाया गया था, तो इस video में आपको पूरी डिटेल बता देंगे इसमें आपको क्या क्या देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों हम पहले प्राइस की बात कर लेते हैं। तो प्राइस थोड़ा सा बढ़ गया है बी एस फोर के मुकाबले। अब आपको एक showroom price दिल्ली पड़ जाएगा उनसठ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये स्टैंडर्ड मॉडल, और डिलक्स पड़ जाएगा आपको तिरसठ हज़ार तीन सौ चालीस रुपये। यानी कि डिलक्स की प्राइस बढ़ गया लगभग इकहत्तर सौ रुपये और स्टैंडर्ड मॉडल की प्राइस बढ़ गया सत्तावन हज़ार रुपये लगभग बी एस फोर के मुकाबले। अब आपको इसमें फ्यूल इंजेक्शन ए सी जी मोटर के साथ आएगा, जो कि साइलेंट स्टार्टर होगा, और फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा। इसमें एक्स्ट्रा स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, थोड़ी सी में थोड़ी सी इसमें जगह ज़्यादा देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसमें साम आगे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दे दिया गया है, पहले नहीं आती थी, तो आपको फ्रंट में मिल जाएगा टेलीस्कोपिक फॉर्क सस्पेंशन देखने को मिलेगा, और पीछे थ्री स्टेप एडजस्टेबल मोनोशॉक देखने को मिलेगा। और दोस्तों मीटर कंसोल की बात कर लेते हैं तो आपको मिल जाता है रियल टाइम mileage देखने को मिल जाएगा, इसमें एवरेज फ्यूल एफिशिएंसी देखने को मिल जाएगा, कितनी mileage पे चल रही है। और दोस्तों साइड स्टैंड इंडिकेटर देखने को मिलेगा, जो कि आपको अगर साइड स्टैंड लगी होगी तो आपका इंजन बंद हो जाएगा। और न्यू एलईडी हेडलाइट देखने को मिलेगा, एलईडी डीआरएल देखने को मिल जाएगा इसमें। तो इसमें स्प्लिट ग्रैबरल आ गया है। मैंने पिछली video में बताया था कि ग्रैबरल आने वाला है, तो इसमें फाइनली स्प्लिट ग्रैबरल आ गया है। आपको इंजन क्यूल स्विच इसमें मिल जाएगा। और दोस्तों इसमें आपको व्हील बेस बाईस एम एम ज़्यादा हो गया है compare to B S four के मुकाबले। फ्रंट व्हील आपको आगे बड़ा देखने को मिलेगा, जैसा कि आप होंडा एक्टिवा सिक्स जी में देखने को मिला है। आपको आगे आपको बारह इंच का व्हील देखने को मिलेगा और पीछे दस इंच का व्हील देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसमें आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं है, आपको आगे एक सौ तीस एम का ड्रम ब्रेक और पीछे एक सौ तीस एम का ड्रम ब्रेक ही लेना पड़ेगा इस। तो दोस्तों कहीं ना कहीं डिस्क ब्रेक का ऑप्शन देना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो दोस्तों इंजन की बात कर लेते हैं तो आपको एक सौ नौ दशमलव इक्यावन सीसी का इंजन मिल जाता है फ्यूल इंजेक्शन सिंगल सिलेंडर के साथ, और पावर निकालता है सात दशमलव छिहत्तर पी एस आठ हज़ार आर पी एम पे, और टॉर्क निकालता है नौ न्यूटन मीटर सैंतालीस सौ पचास आर पी एम पे। तो दोस्तों यहाँ पावर थोड़ा सा कम हो गया जीरो पॉइंट सोलह पी एस की, और टॉर्क बढ़ गया जीरो पॉइंट जीरो नौ न्यूटन मीटर का टॉर्क बढ़ गया है बी एस फोर के मुकाबले। कुल मिला के दोस्तों लुक डिजाइन फ़ीचर्स आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा बी एस फोर के मुकाबले। तो दोस्तों यही कुछ न्यूज़ था जो कि मुझे बताना आप लोगों को सही था कि आप अगर honda dio B S six के अगर इंतज़ार कर रहे थे तो फाइनली अब आपको शोरूम पे अवेलेबल हो जाएगा, एक से दो दिन में या पाँच दस दिन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों ये न्यूज़ आपको कैसी लगी? अगर आपको सही लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कीजिए, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।